The music master chappal to the old beggar who turned up here. Grimly को अंडरलाइन करके हम लिखेंगे गंभीर रूप से। सीरियस मोड में बोलते अच्छा तो तो जो बैगर आया था आपने म्यूजिक मास्टर की चप्पल आपने उसको दे दी। Children's these days groaned Pati. Groan का अंडरलाइन करके लिखे कराहना। कराहना मतलब परेशान होना। परेशान वाले साउंड में कहते आजकल के बच्चे भी ना। Amma didn't you tell me about Karna who gave away everything he had, even his gold earring? He was so kind and generous. अब सामने से बच्चे बोलते हैं अम्मा आपने ही तो मुझे कहा था जो करण था उसने अपने सारी चीज़ें दान दे दी थी, यहाँ तक कि उसने अपने गोल्ड इयरिंग भी दे दी थी। कितना काइंड और जेनरस था, कितना उदार था वो पर्सन, कितना अच्छा था। सिली स्नैप्ड रुकुमानी। स्नैप्ड को अंडरलाइन करके लिखिए झपट लेना, दैट मीन्स गुस्से में बोलना, एकदम से रिस्पॉन्स करना। Silly Karna didn't give away others people thing, he gave only his own. Karan ने किसी और की चीज़ें नहीं दी थी, अपनी ही चीज़ें दी थी किसी को। But my chappals wouldn't have fitted the beggar's feet. Ravi ने बोला कि पर मेरी चप्पल बैगर को तो आएंगी ही नहीं, उसके पैर, पैर में मेरी चप्पल आ ही नहीं रही थी, फिट ही नहीं हो रही थी। रवि रश्ड, रवि बताता जाता है, and Amma if they didn't fit would you really not have minded. अच्छा अगर मेरी चप्पल फिट हो जाती तो मैं दे देता, तो आप गुस्सा ना करते, मतलब आप गुस्सा ना होते। रवि रुकुमानी वेरी एंग्री नाउ, अब रुकुमानी एंग्री हो चुकी है। गो इनसाइड दिस मिनट, अभी की अभी अंदर जाओ। जब हम पेरेंट्स से आर्ग्यूमेंट करते हैं, पेरेंट्स क्या कहते हैं, चुप हो जा, एक वर्ड नहीं बोलेगा, चल अंदर, यही होता है ना। इसी तरीके से रुकुमानी को भी, रुकुमानी रवि को बोलते हैं, रवि एक सेकंड के अंदर अंदर पहुंचा, एक मिनट के अंदर अंदर पहुंचा। She hurried indoor and brought out Gopu mama's hardly worn new chappal. अब वो अंदर फटाफट जाती है और गोपू मामा की चप्पल लेकर आती है जो बहुत ही कम डाली गई है। These should fit you, ये शायद तुझे आ जाए। सर प्लीज़, ये शायद आपको आ जाए। Sir please put these on, इन्हें डाल लीजिए। I am so sorry, मैं बहुत माफ़ी मांगता हूँ। My son has been very naughty, मेरा बेटा बहुत ज़्यादा शरारती है। The music master eyes lit up, एकदम से चमक उठी उसकी आंखें। He put them on, उसने उनको डाला। Trying not to look very happy, वो खुश होने की, वो चाहता था कि वो दुखी दुखी दिखाई दे, क्योंकि वो कह रहा था जो उसके पुराने से स्लीपर्स थे, उसने कहा था कि तो इतने मुश-, महंगे हैं, अ, इतनी मुश्किल से मैं इतनी दूर से जाके लेके आया था, बिल्कुल ब्रांड न्यू थे, और उसकी जगह पे पुराने स्लीपर्स की जगह उसको नए स्लीपर्स मिल रहे थे, तो वो खुश तो था पर वो अपनी खुशी दिखा नहीं रहा था। वेल आप I suppose they will have to do, these childrens do children these days children have no respect for elders, what to do.
अब वो कहते हैं कि वो दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो परेशान है, सैड है, लेकिन खुश तो होता है। कहते आजकल के बच्चे भी ना इतने, इनको तो बड़ों की कोई रिस्पेक्ट ही नहीं करनी आती, वो तो हनुमान जी के बंदर की तरह हैं। Can only Rama can save these naughty fellows, सिर्फ भगवान राम ही है जो इन बंदर जैसे शरारती बच्चों के से हमें बचा सकते हैं। रुकुमानी मानीज आई फ्लैश्ड। अब रुकुमानी को इस बात पे थोड़ा बुरा लगा कि ठीक है मैं अपने बच्चे को कुछ भी कह दूं, आप उसको बंदर कैसे कह रहे हो। बेशक वो हनुमान जी से कंपेयर करें, हनुमान जी वाले वो एक मंकी से कंपेयर कर रहे हैं, दो वो रिलीजियस था लेकिन फिर भी मेरे बच्चे को क्यों कंपेयर किया जा रहा है। She didn't seem to like Ravi being called monkey. उसको अच्छा नहीं लगा कि उसको मंकी बोला गया उनके बेटे को। इवन ए होली मंकी, बेशक ही होली मंकी क्यों ना हो पर क्यों बोला गया। She stood stiff and straight by the front door. अब वो फ्रंट डोर के पास खड़ी होती है। It was clear clear she wanted him to leave quickly, क्योंकि अब वो इस तरीके से खड़ी थी कि वो चाहती थी कि अब फटाफट निकलो, जो म्यूजिक मास्टर थे आप जल्दी जल्दी जाओ। When he clattered off in his new chappals, जब वो clattered clattered off, clattered off का मतलब गोन ऑफ नॉइस नॉइसली, वो चप्पल की आवाज़ करते हुए जब वो वहाँ से जा रहा था कि नई चप्पल डाल के वो जा रहा था। She said, उसने कहा, Mridu come in and have some tiffin, अंदर आ जाओ कुछ खाते हैं। Honestly how do you children think of such, कैसे बच्चे छोटे छोटे ये चीज़ें कैसे सोच सकते हैं। Thank God your Gopu mama doesn't wear his chappal at work, अच्छी बात है वो चप्पल अपने काम पर डाल के नहीं जाते। As she walked towards the kitchen with Mridu and Meena, Mridu और मीना के साथ वो जब किचन के अंदर जाती है, she suddenly began to laugh, वो अचानक से हंसने लग जाती है। क्योंकि क्यों हंसने लग जाती है, बट हंसने लग जाती है कि बच्चे छोटे छोटे बच्चे क्या क्या चीज़ें सोच लेते हैं। लेकिन अब वो तो अच्छी बात है, गोपू मामा चप्पल डाल के नहीं गए, चप्पल वो डाल के जाते फिर तो दिक्कत हो जाती। But he is always in such a hurry to throw off his shoes and socks and get into his chappals as soon as he come home. लेकिन वो तो जैसे घर में आते हैं सबसे पहले शूज सॉक्स को निकाल के वो चप्पल डालते हैं, चप्पल ढूंढते हैं। What's your mama going to say this evening when I tell him I gave his chappal to the music master. अब तो मैं सोच सोच के हैरान हूँ कि जब वो आएंगे तो मैं उनको जब बताऊंगी कि चप्पल म्यूजिक मास्टर को दे दी तो उनका क्या रिएक्शन होगा। It's all about this chapter. This chapter has been completed in 3 videos. I hope this chapter is clear to you. Now we will discuss question and answer of this chapter. Uh, first question is, describe the music master as seen in the scene from the window. Window से जो म्यूजिक मास्टर दिख रहा है उसके बारे में बताइए। Music master was a bony figure. वो एक बोनी फिगर था। बोनी मतलब पतला सा, पतली फिगर थी वो, पतले से वो दिखाई दे रहे थे।
He was a bald headed man उस, उनके सिर पर बाल नहीं थे, वो बॉल्ड हेडेड मैन थे। With fringe of oil back falling around his ear उसके ईयर के पास जो फ्रिंज ऑफ ऑयल बाल थे थोड़े थोड़े बाल थे, वो गिर रहे थे। He had an old fashion tuft उनके, उन्होंने एक ओल्ड फ़ैशन टफ्ट पहनी हुई थी, डाली हुई थी। He had a shining gold chain in his neck उनके नेक में एक शाइन शाइन करती हुई गोल्ड चेन थी and a diamond ring in his hand और उनके हैंड में एक डायमंड रिंग थी। He was wearing a gold border dhoti, उन्होंने गोल्ड बॉर्डर की धोती डाल रखी थी and and had a large feet उनके फीट बहुत बड़े बड़े थे। He was playing violin वो वायलिन प्ले कर रहे थे। What make Mridu conclude that beggar has no money to buy slippers किस तरीके से मृदु ने कंक्लूड किया कि बैगर के पास पैसे नहीं थे, वो चप्पल खरीद सके। The beggar feet were burned by excessive heat and he was not even wearing shoes और चप्पल्स। उसके पाँव जल चुके थे और उसके पास डालने के लिए चप्पल भी नहीं थी, तो उससे कंक्लूड किया मृदु ने कि उसके पास चप्पल के लिए पैसे नहीं होंगे। What does she suggest to show her concern उसने अपने कंसर्न दिखाने के लिए किस तरीके से शो किया? Mridu show her concern to the beggar by suggesting him to give an old pair of chappals to beggar. उन्होंने जब बोला रवि को कि हम इनको ओल्ड पेयर ऑफ चप्पल दे देते हैं, उससे हमें पता चलता है कि वो अपनी कंसर्न, वो हमदर्दी, वो या जो भी अपना दिखा रही थी उनको। गोपू मामा की चप्पल मिलने के बाद म्यूज़िक मास्टर ने हैप्पी ना दिखने की कोशिश की। क्यों? म्यूज़िक मास्टर ने हैप्पी ना दिखने की कोशिश की क्योंकि उसने लाली को कहा था कि उसकी चप्पल बहुत नई थी और वो बहुत महँगी थी। He also wanted to show that he was upset. वो ये भी दिखाना चाहता था कि वो बच्चों से नुक्स-, गुस्से, गुस्सा है क्योंकि उस बच्चों की वजह से उसका नुकसान हो गया। On getting a gift of chappals the beggar vanished in a minute. चप्पल मिलते ही वो एक मिनट में गायब हो गया। वो इतनी जल्दी में क्यों था? वो इतनी जल्दी में इसलिए था क्योंकि बच्चों ने चप्पल दिया और अगर उनके पेरेंट्स आ गए, पर पेरेंट्स की परमिशन के बिना दिया और पेरेंट्स आ गए तो वो चप्पल वापस ले सकते हैं। Walking toward the Mridu and Meena, Rukumani began to laugh. What made her laugh? वो जब रुकुमानी मृदु और मीना के साथ जा रही थी तो उसे हँसी आ गई। क्यों? रुकुमानी को हँसी आ गई क्योंकि वो अपने हस्बैंड का रिएक्शन देखने वाली थी कि उसके हस्बैंड का, जो गोपू मामा है उनका क्या रिएक्शन होगा। ये सुनने के बाद कि उनकी जो चप्पल थी वो दे दी गई है, वो सिचुएशन कैसी होगी, क्या कुछ रिएक्शन रिस्पॉन्स होगा, इसके बारे में सोच के उन्हें हँसी आ गई। It's all about this chapter. Thanks for watching. Take care of yourself. Bye bye.